Hello friends, I hope सब लोग बढ़िया होंगे और सबकी पढ़ाई भी बढ़िया चल रही होगी। सो, हम कंटिन्यू करेंगे ecology से रिलेटेड क्वेश्चंस। इससे पहले भी हमने जो है क्वेश्चंस किए थे, तो उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वीडियो का, आप देख सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। सो, यहाँ हमें कार्बन चक्र में क्रमिक व्यवस्था किस प्रकार है ये पूछा है, यानी कार्बन साइकिल जो है वो एक लॉजिकल सीक्वेंस हमें बतानी है यहाँ पे। तो देखो, सबसे पहले जो है प्रोड्यूसर होता है यानी उत्पादक होता है, फिर कंज्यूमर होता है, then decomposer होता है। सो, इसका ऑप्शन जो है फर्स्ट वो सही हो जाएगा, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। नेक्स्ट है, प्रकृति में नाइट्रोजन का यौगिकरण यौगिकीकरण मुख्यतः होता है, यानी जो bulk of nitrogen in nature is fixed by. So ये होता है जो सहजीवी जीवाणुओं के द्वारा फिक्स किया जाता है, या जो सिम्बायोटिक बैक्टीरियाज हैं, जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया होते हैं उनके थ्रू जो है जो एटमॉस्फेयर का नाइट्रोजन है वो फिक्स किया जाता है। नेक्स्ट है, पदार्थों का अजैविक घटक से जैविक घटक में पुनः और पुनः अजैविक घटकों में प्रवाह अधिक या कम चक्रीय चक्रीय क्रम में होता है जो कहलाता है, यानी जो फ्लो है मटेरियल का from non living components to living component and back to the non living component in a more or less cyclic manner is called. तो इस मैनर uh, को जो है हम कहते हैं जैव भू रासायनिक चक्र, यानी बायो जियो केमिकल साइकिल जो है इसे कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पादप वृद्धि के लिए उत्तम है, यानी ये जो बेस्ट क्या है इसमें से प्लांट ग्रोथ के लिए कौन सी सॉइल जो है वो बेस्ट है। सो, इसके लिए जो लोम सॉइल है, दोमट जो लोमी सॉइल है बेस्ट है। नेक्स्ट है, सबसे कम छिद्रित मृदा है, यानी जो लीस्ट पोरस जो सॉइल है इसमें लीस्ट पोरस सॉइल कौन सी है इसमें से, तो चिकनी मिट्टी क्ले जो है उसके पार्टिकल्स बहुत फाइन होते हैं क्ले के, और वो जो है बहुत ही उसमें कम जो है पोरस होती है ये। नेक्स्ट है, मृदा में संबंधित विज्ञान कहलाता है, यानी जो साइंस है डीलिंग विद the soil, यानी सॉइल की जो स्टडी है वो किस में की जाती है, तो पेडोलॉजी जो है वो कहलाता है। नेक्स्ट है, उत्तम मृदा वह है जो, तो ये जो है देखो उसमें प्रवेश जल करने वाले सभी जल को रोक लेती है, नहीं, जल की सीमित मात्रा को प्रवेश होने देती है, नहीं, जल को अंदर धीरे धीरे रिसने देती है। तो ये बिल्कुल सही है, जो स्लोली जो है वाटर को जो है अलाउ करे to percolate, so good soil जो है वही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन कारणों में सतह की मृदा एक मीटर गहराई पर पाई जाने वाली मृदा से अधिक रंग, गहरे रंग की होती है, क्योंकि वह यानी जो सॉइल है near the surface is usually darker than the soil about one metre down. So ये जो है क्यों होता है, क्योंकि ये जो ऊपर वाली सॉइल है ये रिच होती है इन ऑर्गेनिक मैटर, यानी कार्बनिक पदार्थों से युक्त होती है, इसलिए उसका कलर जो है वो डार्क होता है, ह्यूमस जो है उसमें पाया जाता है, इसलिए उसको जो है ये डार्क कलर जो है उसी से मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मृदा उर्वरा तब कहलाती है जबकि यानी जो सॉइल है that is वो फर्टाइल जब है, फर्टाइल जो है वो कब कहलाती है, तो वो फर्टाइल कहलाएगी जब उसमें जल एवं सभी आवश्यक तत्वों को अनुकूल अनुपात में धारण वो कर सके, यानी it holds water and all essential nutrients in a definite proportion, तभी उसे हम फर्टाइल कहेंगे। नेक्स्ट है, पादपों को उगाने के लिए मृदा की उपयुक्त पीएच क्या होती है, यानी जो बेस्ट पीएच है for soil of the soil for cultivation of plants, तो क्रॉप कल्टीवेशन के लिए जो है बेस्ट पीएच जो है वो है 5.5 से 6.5, यानी स्लाइटली एसिडिक। नेक्स्ट है, भूमध्य रेखा के पास पाए जाने वाले वन कहलाते हैं, सो इन्हें हम कहते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, यानी उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है ये कहलाते हैं, जो इक्वेटर पे फॉरेस्ट जो होते हैं उनको। नेक्स्ट है, घास के मैदान जिनमें दूर दूर तक वृक्ष पाए जाते हैं कहलाते हैं। सो जो ग्रास लैंड्स है जिनमें स्कैटर्ड ट्रीज पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं, हम उनको सवाना कहते हैं। बाकी सारे भी जो है एक ग्रास लैंड के ही जो है एग्जाम्पल है, पंपा, स्टेपीज और प्रेरीज, बट ये जो दूर दूर तक वृक्ष जो है ये सवाना में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, भारत में शीतोष्ण सदा हरित वन कहाँ पाए जाते हैं? सो ये जो है टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है इंडिया में कहाँ पाए जाएंगे? ये पाया जाता है हिमालय में। नेक्स्ट है, कौन सा बायोम बर्फीला रेगिस्तान कहलाता है? सो टुंड्रा को जो है हम कहते हैं Arctic desert. Next question, next है, कौन सा बायोम में पादप और जंतु सबसे अधिक पाए जाते हैं, यानी which biome is the most rich in fauna and flora? तो deciduous forest and chaparrals and tropic taiga. तो यहाँ पे जो है टैगा नहीं होता, जो आंसर वो हो जाएगा। ये तो देखो जो ड्राई होता है, यहाँ पे बर्फ़ बर्फ़ रहती है, तो ये इतना यहाँ पे जो है रिच नहीं होता फौना एंड फ्लोरा में। सो इसमें से राइट आंसर जो है वो हो जाएगा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट जो है ये रिच होता है in bio, in fauna and flora. So ये बायोम इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, पत्तियों का शरद रंजन प्रकट होता है, यानी जो ऑटम कलरेशन है लीव का, लीव्स का अपीयर ओनली इन, सो, ये कलरेशन जो है वो होगा जो टेम्परेट डेसिडुअस फॉरेस्ट हैं उनके पौधों में, ठीक है। शीतोष्ण पर्णपाती पौधों में जो कलर है वो चेंज हो जाता है लीव्स का। नेक्स्ट है अफ्रीका के वेल्टस और दक्षिण अमेरिका के पेम्पास जो है वो क्या है? तो ये जो है ग्रासलैंड बायोम्स है, velds and Afri velds of Africa and pampas of South America, घास स्थलीय बायोम्स जो है ये हैं। नेक्स्ट है सवाना क्या है? सो सवानाज जो है they are, अभी हमने पढ़ा था कि ये घास स्थल है लेकिन इनमें जो है बिखरे पेड़ भी जो है वो पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है पृथ्वी के समस्त जैविक और अजैविक कारक मिलकर बनाते हैं, यानी जो जितने भी living and non living factors है अर्थ के वो क्या बनाते हैं, बनाएँगे बायोस्फीयर। नेक्स्ट है जीव मंडल शब्द प्रयुक्त होता है पृथ्वी के उस क्षेत्र के लिए जहाँ जीवन, सो जो टर्म है बायोस्फीयर वो अर्थ के कौन से zone, use for the zone of earth where life exist, तो लाइफ जो हाँ। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है जीव मंडल किससे बना होता है, यानी जो बायोस्फीयर है वो किससे मिलके जो है यहाँ पे बना है। So it is composed of जीव मंड जीव स्थल मंडल, वायुमंडल और जल मंडल से मिलके जो है इसे ये बनता है, यानी living organism, lithosphere, atmosphere and hydrosphere, ये सब मिलके एक बायोस्फीयर बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्लूम पाया जाता है। सो, ब्लूम जो है वो कहाँ पे अकर होता है? सो, ये यूट्रॉफिक जो लेक है यानी यूट्रॉफिक झील जो है वहाँ पे पाया जाता है ब्लूम, जो एल्गल ब्लूम है वही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रेडोडोंड्रॉन किस क्षेत्र की लाक्षणिक वनस्पति है? जो रेडोडोंड्रॉन जो है is a characteristic vegetation of, so ये पाएगा, पाया जाएगा अल्पाइन यानी जो ध्रुवीय क्षेत्र है वहाँ पे, अल्पाइन रीजन में। नेक्स्ट है इस देश में निम्न में से कौन सा पादप खतरनाक जलीय खरपतवार है? So which of the following plant has become a water weed? So ये हो जाएगा आइकॉर्निया। नेक्स्ट है किस कृषि उत्पाद बढ़ाने के लिए क्या उपयोगी नहीं है? सो, देखो कृषि का अभियंत्रीकरण करना चाहिए, बिल्कुल सही है। सिंचाई सुविधाओं में बढ़ोतरी करनी चाहिए, इससे कृषि उत्पाद बढ़ेगा। उर्वरकों का उर्वरकों का उपयोग ये भी बिल्कुल सही है, पर डिफॉरेस्टेशन जो है वो उपयोगी नहीं है, इसे कृषि उत्पादन जो है आ, के लिए जो है हेल्पफुल नहीं है डिफॉरेस्टेशन। नेक्स्ट है पर्यावरण योजना किस संगठन से संबंधित है, यानी जो एनवायरमेंटल प्लानिंग ऑर्गेनाइजेशन इनमें से कौन सी है? सो ये है N E E R I, NEERI. Next है, निम्न में से कौन सा वायु प्रदूषक नहीं है? तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है that is not a air pollutant. Next है, अम्लीय वर्षा का कारण है, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, sulphur dioxide and nitrogen dioxide. तो ये जो है एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। नेक्स्ट है, प्रकाश रासायनिक धुआँ में पाया जाता है, यानी इसमें से जो फोटोकेमिकल स्मॉग है उसमें क्या पाया जाता है? इसमें जो है एक तो एन ओ टू पाया जाएगा और ओजोन ओ थ्री, ये दोनों जो है इसमें पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आवास में लाइकेन का पाया जाना, किसी आवास में लाइकेन का पाया जाना क्या कहलाता है? तो वहाँ पे जो है वायु प्रदूषण की जो है उपस्थिति होती है, नहीं होती है, क्योंकि लाइकेन जो है वो पॉल्यूटेड एरिया में उगते नहीं है, तो वहाँ पे एयर पॉल्यूशन जो है नहीं है। लाइकेन्स हैं इसका मतलब एयर पॉल्यूशन नहीं है, लैक ऑफ एयर पॉल्यूशन, वायु प्रदूषण की अनुपस्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है ग्रीन हाउस प्रभाव जो है मुख्य रूप से किसके कारण होता है? तो इनमें से जो है ग्रीन हाउस प्रभाव जो है वो सी ओ टू के कारण होता है। नेक्स्ट है, कौन सा प्रदूषक खास श्रृंखला में जैविक आवर्धन दर्शाता है? यानी इनमें से which pollutant exhibit biomagnification in food chain, तो बायोमैग्निफिकेशन में जो है डी डी टी जो है वो दर्शाता है, यानी ऊपर जाके जो है ये मैग्नीफाई हो जाता है इन क्वांटिटी। किससे कोई वातावरणीय प्रदूषण नहीं होता है? सो हाइड्रोजन जो है उससे कोई भी वातावरणीय प्रदूषण जो है वो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल प्रदूषण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य कारक है? So which of the following is the main factor of water pollution? So इसमें से देखो जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है वो मेन जो है रीज़न हो जाएगा, औद्योगिक अपशिष्ट। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से मुख्य वायु प्रदूषक है, तो इसमें से जो है हाँ, मुख्य वायु प्रदूषक हो जाएगा कार्बन मोनोऑक्साइड। नेक्स्ट है, कौन जलीय प्रदूषण के लिए महत्वपूर्ण है? सो, यहाँ पे जो वाहित मल है, जो सीवेज होता है वो वाटर पॉल्यूशन के लिए इन सब में से जो है इम्पॉर्टेंट है, मतलब मोस्टली उसी से जो है पॉल्यूशन होता है वाटर का। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वातावरणीय प्रदूषक दिल्ली में मोटर गाड़ियों के निर्वातक से उत्पन्न नहीं होता है? Which of the following atmospheric pollutant is not produce by the exhaust of motor vehicles in Delhi?
सो, राख जो है वो चाहे दिल्ली की हो चाहे कहीं के भी व्हीकल्स हो, उनमें से राख जो है वो नहीं उत्पन्न होती है, नहीं प्रोड्यूस होती है। सो ऑप्शन सी जो है वो हो जाएगा। नेक्स्ट से प्रदूषण नियंत्रण किया जा सकता है तो वाहित जल उपचार के द्वारा, परमाणु विस्फोटों पर रोक लगाकर। उसके अलावा देख लेते हैं और दूसरे ऑप्शन, विद्युत द्वारा चलने वाली गाड़ियाँ बनाकर, तो उपयुक्त सभी। इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, ऑल ऑफ the above, यानी सीवेज ट्रीटमेंट करके, checking atomic blast and manufacturing electrically operated vehicles, इन सबसे जो है पोल्यूशन वो कंट्रोल किया जा सकता है। नेक्स्ट है, यदि जल प्रदूषण वर्तमान दर से होता रहा तो, यानी अगर जो वाटर पोल्यूशन है ये जो प्रेजेंट रेट से कंटिन्यू रहा तो क्या होगा? तो क्या होगा कि हमारे पास जो है देखो जल चक्र बंद हो जाएगा, नहीं ऐसा नहीं है। वर्षण रुक जाएंगे, ये भी नहीं है। जलीय पादपों को ऑक्सीजन अणु अप्राप्त हो जाएगी, यानी उनको जो है ऑक्सीजन नहीं मिलेगी। सो ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स जो है वो अनअवेलेबल हो जाएंगे to water plants. Next question है हमारा, नेक्स्ट है, पौधों को अत्यधिक फ्लोराइड सांद्रता में रखने से लाक्षणिक ऊतक क्षय या हरिमाहीनता हो जाती है, यानी exposure of plant to high high fluoride concentration result in necrosis और क्लोरोसिस। सो ये किस में होता है, necrosis and chlorosis? It is characteristically in the जो पर्ण शीर्ष और पर्ण तटों में, यानी जो लीफ की टिप होती है और लीफ मार्जिन्स है उनमें जो है नेक्रोसिस एंड क्लोरोसिस जो है वो देखने को मिलता है हमें। नेक्स्ट है, बम्बई तथा कलकत्ता जैसे महानगरों में मुख्य वायु प्रदूषक हैं। सो so, जो बॉम्बे और कलकत्ता जैसी जो सिटीज़ हैं उनमें मेजर एयर पॉल्यूटेंट जो है वो क्या है? सो मेजर एयर पॉल्यूटेंट है carbon monoxide and sulphur di sulphur के जो ऑक्साइड्स हैं वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ औद्योगिक नगरों में अम्ल वर्षा निम्नलिखित द्वारा वायुमंडलीय प्रदूषण का प्रभाव है। सो क्वेश्चन है कि आ, जो एसिड रेन्स है इंडस्ट्रियल सिटीज़ में are due to effect of atmospheric pollution by, तो यहाँ पे जाहिर सी बात है जो एन ओ टू और सी ओ एस ओ टू है उनके निष्कासन से ही जो है एसिड रेन होती है, excessive release of N O two and S O two. Next question है, आजकल कौन सबसे अधिक वायु प्रदूषक है? तो which is the greatest air pollutant these days. तो यहाँ पे देखो जो व्हीकल्स हैं, मोटर गाड़ियाँ हैं, वो सबसे ज़्यादा वायु प्रदूषण करती है क्योंकि बहुत ज़्यादा नंबर में जो है ये हो गए। नेक्स्ट, जल और वायु के द्वारा मृदा का हटना क्या कहलाता है? सो, इसे हम कहते हैं इरोजन। सो, जो रिमूवल है of soil by action of water and wind, तो इसे हम इरोजन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है यूट्रोफिकेशन बताता है, यानी यूट्रोफिकेशन रिफर्स टू। सो ये होता है कि जलीय इकोसिस्टम में उच्च उत्पादन होता है, यानी ये high production in aquatic ecosystem, इसे दर्शाता है यूट्रोफिकेशन। नेक्स्ट है फोटोकेमिकल धुआं प्रथम बार देखा गया था, जो फोटोकेमिकल स्मॉग है that was first observed in. So ये सबसे पहले जो है वो देखा गया था लंदन में, नहीं, सो फोटोकेमिकल स्मॉग जो है सबसे पहले देखा गया था लॉस एंजलिस में। नेक्स्ट है घरेलू व्यर्थ से बढ़ता है, यानी जो डोमेस्टिक वेस्ट जो है दैट लीड्स टू, तो जैव विघटनीय विघटनीय प्रदूषण यानी जो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूशन है वो बढ़ता है डोमेस्टिक वेस्ट से। नेक्स्ट है गंगा नदी में बीओडी का मुख्य स्रोत है, जो बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड है इन रिवर गंगा, तो उसका मेजर सोर्स जो है वो क्या है? सो मेजर सोर्स जो है वो है ह्यूमन वेस्ट, मानव व्यर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि झील में डीडीटी से संदूषित हो तो इसमें किसमें इसकी उच्चतम सांद्रता होगी, यानी if a lake is contaminated with DDT its highest concentration would be found in. So highest concentration जो ये बायोमैग्निफिकेशन का एग्जाम्पल होता है डीडीटी। सो जो तृतीय उपभोक्ता है इसका, जो टर्चरी कंज्यूमर है उसमें ये हाईएस्ट अमाउंट में पाई जाएगी कॉन्सेंट्रेशन इसकी। नेक्स्ट ऑटोमोबाइल्स द्वारा उत्पादित सबसे हानिकारक वायु प्रदूषक है। So most harmful air pollutant जो है ऑटोमोबाइल्स जो है प्रोड्यूस करते हैं वो है कार्बन मोनोऑक्साइड। इसकी एफिनिटी जो है ह्यूमन ब्लड से कनेक्ट होने की वो ऑक्सीजन से ज़्यादा होती है। सो, ये वैसे भी हार्मफुल होता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है सीवेज जल शुद्ध किया जा सकता है, यानी sewage water can be purified by, तो इसमें से जो है देखो सूक्ष्म जीवों के द्वारा माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है वो सीवेज वाटर ट्रीटमेंट जो है उसमें यूज़ किए जाते हैं टू क्लीन वाटर और टू क्लीन सीवेज। सो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम और क्वेश्चंस करेंगे, तब तक अच्छे से पढ़ाई कीजिए, अपना ख्याल रखिए। All the best, thank you.